शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें और वो डिनिस परेरा जो आजकल के लिम यानि कोकणी लाबी का नेता वरा है इसलिए गौर्नमेंट इस समय इस पोजिशन में नहीं है कि उसे छेड़े दिस इस ट्रैजिडी आप डिमाकरसी मैं बॉई यह कैसी डिमाकरसी है यह कैसी सरकार है सिर्फ इसलिए कि कोई स्मगलर या कोई ड्रक ट्राफिकर किसी एक लाबी का नेता है उसे छूट दी जा रही है वो मनमाई कर रहा है मैं तो आज भी त्याग पत्र देने के लिए तैयार हूँ लेकिन क्या सिर्फ मेरे त्याग पत्र देने से समझ से हाल हो जाएगी नहीं कुर्सी छोड़कर हमें आज जो कुछ करना है वो भी करनी पाएंगे बगैर सत्ता के कुछ भी करना नामुम्कीन है इस संगर्ष में हम सब को शामिल होना पड़ेगा लेकिन दुर्भाग की बात तो यह है कि आज की युवा पिड़ी इससे कत्रा रही है आज देश की राजनीति के लिए कॉलेज इलेक्शन्स भी उतने ही महत्व पूर्ण है कि डाड़ी कॉलेज इलेक्शन का राजनीति से क्या लेना देना यहीं तो बात को समझना है वेट जुद्ध कर ला रहे हैं सहभी जैसे गुंडे विद्यार्धियों के नेता बने फिरते रहे थे और संजी उजेसे युवक जिन में इन गुंडों से टक्रानी की ताकत है जिन में पचाडनी की ताकत है वो इलेक्शन से कत्रा रहे नहीं सर मैं कत्रा ने रहा हूं इलेक्शन से ज्यादा मैं गुंडों और ड्रग डीलर से ने पटना जरूरी समझता हूं इसलिए तो तुम्हारा कॉलेज इलेक्शन जीतना बहुत जरूरी है तुम्हारा कॉलेज परेरा जैसे दुश्मनों की हाथ मत जाने दू अगर तुम अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी मदद करने के लिए तयार हूं ठीक है सर मैं अपना फैसला बदलता हूं मैं इलेक्शन लड़ूंगा कालिज से गंदगी हटाने के लिए मैं इलेक्शन लड़ूंगा काल्या शारिक्श्न काल्या काल्या ऱ ब्ल际 काल्याओ्वान मास्ना पासियों जो घुंजे वही दिल की आवाज है तो गुंगए में है दिल की आवाज तुम जो घुंजे वही दिल की आवाज है तो गुंजे मेरे दिल की आवाज तुम कले कट रहे हैं जुपा के लिए लगी आग गिरते मका के लिए अवाल एक ही है यहां के लिए जमी क्यों लुके आसमा के लिए कहो कुछ जुबा पर अगर नाज है जो घुंजे वही दिल की आवाज है तो गुंजे मेरे दिल की आवाज तुम करेंख का लिए यहाज़ स्वेश करेंट थिल कि अवाज़ तुम कि अवाज़ बगल कि और दो कि प्रिश कर दो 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 कर दोक में, ये अख्या quelquा है, आःसर, क कंौक्णी मारॅथि, मौहेसं को पीडियों रागे, वा गोर्खा लेंड में हर जगह जगड़ा है जगड़ा हर जगड़ा हर जगह दंगा पसाथ कभी जबान के नाम पर कभी धरम के नाम पर अवे भी चारपा अंकल हो माइ hyvä छार पांव शाय तुका सावी चार पांव्ड रे बेबिन के हां बेबी स्प्विध बेबी स्कूल ना ना पावन अको यतले रहने अनी स्कूल अको यतले हां बगिरे, पोशाओ! क्या होगा हप्लादेश्कू? सब बाइब बाइब सोटादेश्कू? अरिब आप, टानिस्टर! सब्सक्राइब आप, जब मैं बेगरी पहुंचा, सब कुछ नॉर्मल था, अंकल पेद्रो न्यूस्पेपर पे छपी दंगे फसाद की ख़बरों पे अफसोस चता रहे थे, वो बरबर आ रहे थे, राजनीती पे चिंतत थे, और वाजनीती आप, कौन कौन थे वहाँ पे? हरोज की तरह तीन-चार गिराक थे, और एक प्यारी सी पच्ची, फिर मैं बेकरी से बहार निकलाया, अच्छा, फिर क्या हुआ? एकदम से बेकरी उड़ी गया, और वो जोनलिस्ट? वो भी साथ न उड़ गया, इसका मतलब हमारे गैंस जो भी प जोएल? येस ब्रदर, आई हव गुद निउस फर यू, वो बेकरी उर गया, जोएल, मुझे बेकरी उड़ाये जाने की निउस मिल गई है, मैंने लियो और चेकप को जो काम दिया था, उसका पुरा रिपोर्ट चाहिए, बेकरी और जोनलिस्ट में टीप कनेक्शन है, हमार इसके साथ खलास, अब हमें कुछ डर नहीं, अंजाने में पहली बार कालेकर ने अपनी मदद की है, कालेकर? हाँ जोएल, कालेकर इसी तरह के एक्टिविटीज करा करा कर सी एम की चेर घसिटना चाहता है, जबके मैं दुबारा इलेक्शन कराना चाहता हूं, उसने प्रेस इस कांफरेंस बुलवाई है, इसलिए मैंने भी प्रेस वालों को इन्वाइट कर लिया, लेकिन जोएल, ये न्यूस देकर तुमने मुझे बड़ा रिलाक्स कर दिया, रिलाक्स ब्रदर, इस हंगामे में किसी ने तुम लोग को देखा तो नहीं, नो, पुलीस आने से पहल मैंने इतनी गौर से किसी को नहीं देखा, मैंने कहा न, मैं अंकल पैद्रो की बाते सुन रहा था, इतने में एक आदमी घवराट में आकर कुर्सी पे बैठ गया, उसका खुलिया याद है, नहीं, मेरे बहार आने के बाद प्लास्ट हुआ, तुम वहाँ थे, और फिर भी तुम से कुछ काम की बाद मालूम नहीं हो रही, आम सॉरी, जो देखा, वो बता दिया, संजीव, स्टेट में देशत पहलाने के लिए, मराठी और कोकुणी के नाम पे, कुछ लोग ये साबित करना चाहते हैं कि गवर्मेंट नका रहा है, बांडूर कर साथ, ये तो अब की जूटी है, कि छांट बीन करें, तुम जैसे लोग मिलते रहे, तो हमें कुछ भी पता नहीं चलेगा, मैं चलूँ, वाई, साच हरी, ऐसा है कि पाव ने निकला था, और इतने सवेरे मा के जूते नहीं खाना चाहता, तुम किस कॉलेजे पढ़ते हो, पिता जी के देहान समय ने के बाद, मैं पढ़ नहीं सका, ठीक है, कल सुबा दस बजे तुम मुझे फैरी पर मिलना, मैं तुम्हे अपने पुराने कॉलेज में अड्मिशन दिलवाने के कोशिश करूँगा, छी सर, चलूँ, एक या लुकले रहे, अनौ उह handicap है, एक रंड काव लेने के माने मान पॉली स्टेशन गया था पॉली स्टेशन ऐच्छा आज कल पॉली स्टेशन पर भिखने लगे हैं अरे जो काम सुबह उटकर तुझे करना चाहिए था मैं और तेरी बेहन करके आ रहे हैं मुझे क्या मालूम था मा, मैं पाउ लेने जाऊँगा और मेरे निकलते ही बेकरी में ब्लास्ट हो जाएगा क्या हाँ मा, किसी ने बॉम रखकर बेकरी को ब्लास्ट कर दिया और बेचलर, वही नहीं बलके बेकरी में बैठे बाकी लोग और एक प्यारी सी बच्ची, बेदर्दी से मारे गए इसलिए मुझे पूली स्टेशन जाना पड़ा तुझे ऐसे चक्करों में पढ़ने की जरूरत ही क्या है तो क्या मैं आंख बंद करके चला आता, जैसे कोई फिल्म देखकर घर चला आता है मैं पहले ही तेरे पिताजी को पूली स्टेशन में खो चुकी हूँ मा अगर मैं खुद नहीं जाता न, वो इंस्पेक्टर डीपक बांडोट कर है न, तो मुझे घर से उठा कर ले जाता दूसरों की फिकर करने से पहले अपने घर वालों की सोच चल अब अंदर चल बहुत काम पड़ा है चल अब कली की दुरगटना को लीजिए मैं कहता हूँ उस बेचारे बेकरी वाले का दोश क्या था लेकिन उसको बली का पक्रा बना दिया गया लेकिन वो बेकरी वाला इसाई था, कौनकनी था, आखिर उससे क्यों? हाँ, तेस्तर हीची आलोकंची चाल है भाई जाहिरे, लोग तो यही कहेंगे कि ये काम मेजॉरिटी वालों का है मैं कहता हूँ अगर मेजॉरिटी वालों पर ही दोश लादना है तो अपने ही भाई को खतम कर दो और कहो कि मेजोरिटी वाले माइनरिटी वालों को रहने नहीं देते चाब ये भारत अगर लोगतंत्र भी हो जाए तो आखिर भाहुमत तो हमारी है माइनरिटी वालों को माइनरिटी वालों की तरह रहना सीख लेना चाहिए हम भे भगवान इसु को मानते हैं उनका आदर सन्मान करते हैं परन्तों इस कार्थ ये नहीं कि हम मराथी को हटा कर कोकरी भाशा का स्विकार कर ले और ये बात तो किसी से भी छुपी नहीं है कि जो केलेम के नेता बने फिर रहे हमारे इसाई भाईयों को हम हिंदू के खिलाब भड़का रहे भी मैं कहने वाला काउन हूँ मुझसे बहतर तो आप लोग जानते हैं मेरा इतना ही कहना है कि अगर मेजॉरिटी की भाशा मराथी है तो फिर मराथी से इतरास क्यों बट वाई वाई इंपोज यूर मराथी ओन आस क्योंकि पावर में रहने वाले पार्टी के कुछ लोग चाहते हैं कि हम क्रिश्चिन्स दप कर रहे हैं लाइक सेकंड क्लास सिटिजन्स बड़ विल लॉट अब आप ही देखिए कुछ दिन पहले की बात है एक क्रिश्चिन को बोट का लाईसंस नहीं दिया गया क्यों नहीं दिया गया इसलिए नहीं दिया गया क्योंकि उसने application कौकणी में लिखी थी मराठी में नहीं इसका मतलब क्या है मतलब साफ है इट मीन्स हम क्रिश्चिन ब्रदर्स को सताने के नएने वेज नएने तरीके निकाले जा रहे हैं अब आप ही सूचिए उस बेचारे बेकरी वाले क्रिश्चिन का क्या कसूर था उसने क्या भी गाड़ा था सत्ताधरी पार्टी के पॉलिटिक्स में मारा गया और न्यूज ये फैला ही जा रही है कि केलिम वालों ने यानि कि ऑपोजिशन वालों ने ये काम किया होगा क्वर्मेंट के हाथों स्टेट कंट्रोल नहीं हो रहा पब्लिक में डर बैड़ गया है और इस बेकरी ब्लास्ट के बाद में तो लोगों को अपने सिक्यूरिटी कोई भरवसा ही नहीं रहा और इन सत्ताधरियों को देखो सत्ता में रहने वाले हर आदमी के साथ आठ आठ सिक्यूरिटी के मैंट चलते हैं उनके पास फॉरें के स्टेमिन्स हैं बुलेट प्रूफ जैकेट्स डालके चलते हैं और लोगों का क्या लोगों के सिक्यूरिटी के बारे में कोई ख्याल नहीं पब्लिक का क्या वो रहे या मरे, कोई जगा सेफ नहीं रही, चाहे वो घर हो, या होटल्स हो, सिनिमा हाउसस हो, या फेरीज हो, या सी बीचेस हो. मा, क्या करियो मा, मा, क्या करियो मा, मा, क्या करियो, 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 मा, क्या कर दो, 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 मा, क्या कर द पंद्रह बीस पचीस तीस पचास तक तो अपने रिकॉर्ड है यार आख करें आगे यह पुजिशन तो शीर शासन का भी बाप है बिटा सलीम क्या बे आपकी बेकरारी का करार आ रहा है अधाब सलीम है अभी तक रोम्य जूलिट नहीं आए वो दो तो नहीं आए लेकिन हाँ वो दो लल्लू आए अपने कॉंटेस्ट की प्रैक्टिस कर रहे है नहुक्तित है अपने कॉपक्तित मैक वाकिन प्रोखाई नहीं लोग क्योंच रिजम औरने हाँ हाँ वड़ा के लिए मेरी बात मान लो दोनों भाइयों मेंसे एक भाई तो मूच रख लो जी हां ताकि इन कमभक्तों को पहचानने में असानी हो अब इन दोनों मेंसे किसी एक ने मुझस से 50 रुपे लिये है अब इससे पुछो ज़िए असने लिए इससने लिए इसने लाव बन तु भी क्या यार्द करेगा तो लो भाई आगा है हमारी स्टोरी के हीरो हिरोईन अज लवबर्ड्स बड़े प्यारे लग रहे हैं आ यार शीज लुकिंग डांग क्यों आओ लगा बजनु आओ क्या संगीता जी पीटर साव यह कोई ताइम है यार आने का यार में तब को देर होगे तियार होने में जूट बिल्कुल जूट पीटर महराज लेट आए जूट बोले जलो चलो चलो क्लास नहीं अटेंड करना घंटी बच गई घंटी नहीं घंटा कि अब तुम लोग बैठो माई अटेंड़न्स दे के आता हूं तु धनदा कर क्यों मार्कोस दादा अरे आओ मेरे दुकान के पहले की रात तु जब भी अपना बिजनस का बोनी करता है ना उदिन अपना दंदा पहुच चलता है कितना चाहिए आधा तोला दे दे आधा तोला दे बस आधा तोला आज कर तुने बहुत कंकर दिया या क्या कट्गी के जमाना चल रहा या क्या करूंगा और तरे ने गिराक का क्या हूँआ पनाओ या बनाओ चल दी कर अवाल तो अच्छे है अचा धिए और यू तर्ट्रेंस बवेन पोईसनजनेक एंद अन नन पोईसनस ओन it's very simple you just observe the head of the snake if it is triangular in shape it'll turn out to be a poisonous one the other way is to observe the scales and oh hello Deepak hello father how are you I'm fine how are you father fit as a fiddle and who is this young man Sanjeev Kamath father mm-hmm I'm here admission clear I am his faculty man science my father oh then you'll be joining this batch I hope so Deepak whoa bakery blasts ke barry me kuch clue mela tummei nahi father yeah amare desh kei nitauon ko hua kiya bas ek-ek-dusre ko blame kertte rate kabhi kristian leader hinduon ko hindu leader kristians ko tumne woh political leaders ka statement पढ़ा यह वही leader है जो सिर्फ अपनी कुर्सी की बचाने के लिए इस देश को बेच सकते हैं मैं तो कहता हूँ तुम जैसे नौजवानों को उटकर इन गलत leaders से इस देश को इस टेट को बचाना है I'm sorry are you interested in politics young man father घर में इतनी problems हैं कि दुनिया के बारे में सोचने का तो टाइम ही नहीं है time निकालना चाहिए संजीव क्योंकि इस country का future तुम ही लोगों के आतों में तो है तुम लोगों को यह जो religion यह language यह उंच नीच की दिवारों से उठकर तुनिया के बारे में सोचना है but sometimes I cry I pray कि God इंसानों को अकल दो ताकि यह दूसरे के साथ मिलकर प्यार से रहे फादर आपके जैसे सोचने वाले कितने होंगे इस दुनिया में सिर्फ दो एक तुम और एक मैं संजीव के बारे में मैं अभी नहीं बता सकता अच्छा तुम तुम चाहो प्रिंसपल से मिल ल और संजीव, I hope to see you. Sure sir. My father. Chalo Sanjeev. May I come in father? Come in. Oh, hello Deepak. Good morning. Good morning, good morning. Where were you son? Father, oh sorry father. Yes, Sanjeev. Good morning, Father. Good morning, Sanjeev. Sit, bedo, bedo. Thank you. Sit. Hmm. Hmm. Huh. So, how did that happen, Deepak? Father, Sanjeev की डेली के कुजर जाने के बाद, he could not complete his studies. He studied in many other colleges, Father. You know that you don't get admission. You don't get admission. You don't get admission. Father, what do you mean that I have a mark sheet? Yeah. Show me. Hmm. Okay, Sanjeev. Deepak की recommendation पर, as a special case में तुम्हें अदुमें दे रहा है. Huh? तुरे जूस सेंटर पर बुलाते हैं, तू आया नहीं? क्यों नहीं आया तू? मैंने मा, मेरी मा की तवयत खराब जाया है. मा की तवयत? Oh no. I am fed up of these disturbing elements. मैं तुम्हें तुम्हें जब किसी और जगह पर बुलाऊ ना, और तुम अगर वहां पहुंचे नहीं, तुम्हारी हड़ी पसली तोड़ कर उनुका समझा? This enemy ने टेरराइस कर रहा है स्टूडेंस को. I don't know what to do with him. लेकिन वो लड़के इस पॉलिश के तो नहीं है. जब देखो बार से गुंडे लेकर चला आता है. देपक, please do something. इस सालाब बंडूर कर खड़ा है. लफड़ा करेगा. छोड़ी से चल भाग. पादूर, बंडूर कर सालो के लें. और वो चार. मैं देखिया तूम. मैं देखिया तूम के चलाब कर इखियाए Westernemit दो बंडूर के लेंद्ट कर्वार अधर, जब फडूर के लेकर! मैं देखिया घूम ठीमने कर देखिया तूमकी है. रre एकर शीजड़ा है. इस सालाबा है. पर दो जाए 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 इस वारे पोलीस वारे ने तो सांस लेना मुश्किल करती है को लो छोड़े बर्सो हो गया जाए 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 जैसे अपना पाप का घर हो बहुत दिन से मेरे चाकू में जंग लगा है क्या तुम बढ़त का मड़े करना मलता है हाँ ताकि ये बार-बार भागने से छुटकारा मिल जाए चल निकल चल बगार सांस बगार मार उपर ला, उपर लावे से था जाल उपर लाव उपर लाव उपर लाव उपर लाव बगार शुटके ताउप भार भावच अ रखना है हालो इसकाप west है आप अपद आपट आप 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 है अची है वे ग्याव आप कि अब दिस इपिसा जी सबिल स्पेक्टर दीपक बांद्र कर मर्डर केस में कुछ आगे बढ़ा आप हाँ दोचार सस्पेक को पकड़ा तो है बटानाव हेट इस टेलीफोन कॉल्स चाहे किसी को भी पकड़ो फॉरन फोन आने लग जाएंगे ज़रा ख्याल रखिए मेरा आदमी है अच्छा फोन किस ने किया था मैं 32 दातों में एक जबान हूं कालेकर साब यह तो बताईए आखिर आपने पकड़ा किस किस को वोई सैबी लियो जैकब और राउडीज मुझे भी यही उम्मेद थी और मैं यह भी जान गए फोन किस ने किया था में ब्रेद वो टुल की ऑतो तो Кरें करांके कितने आप बोला आने की कि जरूद नहीं जोность इसलीव मैं तुम्हारा बेल हो गया ना वोई बेल तर जालें पुन केस तर चालू असा चालू असा चलेंग आच पोलिस आफिसर को मारने से पहले ये सोचना था ये तो अच्छा हुआ कि तुम सस्पेक्ट करके पकड़े गए तुम्हें चुडाने के लिए मुझे क्या क्या करना पड़ा मालूम है वो का माल पकड़ा गया और परेशानी अलग हुई समझे जोएल अगली कंसाइनमेंट आने से पहले मुझे हर तरह का साटिस्फेक्शन चाहिए डू यू अंडरसाइंड येस ब्रोदर साभी बातरों तुम अपना सारा ध्यान कॉलेज के एलेक्शन पे लगाओ तुम्हारा के सब्सक्राइब करा दूंगा थैंक्यू पात्रों कालिज की आप फिकर मत करो आफित्ने सैभी न को तो सिर्फ बगाए लोने संगीता बहा जो लड普न कि बैठाए हा जिसेन उसका मूर हग्थ लगता तो वहीच है संजीफ, इस सलीम, यह संगीता है, यह फॉजिया, काल्टन, लफ, और कुष वेल्कम अबोर्ट, थैंक्स उस दिन तुमने सावी को चाकु मारते हुए देखा? चाकु मारते हुए नहीं यही तुमने ब्यान दिया ता और सावी और उसकी गैंग पकड़ी गई? जो देखा था, वो बता दिया और फिर भी सावी चुट गया बड़ संजीफ, तुम्हें ऐसे लोगों से उलजना नहीं चाहिए दीपक बांडोड कर जैसा शरीफ, और इमानदार पुलीस आफिसर मार दिया जाए और मैं खामोश रहूं, आखिर क्यों, क्या कसूफ था उसका, सिर्फ इतना कि वो समाज में गंदगी फैलाने वालों के खिलाफ था, मैं यह परदाश नहीं कर सकता एविभी बारी, आउट, गैर आउट बार या सावी बावच्छा, साला आव लफडा करेंगा तुम सब भी, पार, नाव संजीर चल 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 को तुम लोग जाओ पागल मत बन यार, जबरदस्ती तू भी तुमने मेरे खिलाफ स्टेटमेंट क्यों दिया अफ्सोस तो इस बात का है मैं वक्त पे नहीं पहुंच सका वर्ना वर्ना? वर्ना क्या? वर्ना तेरी बेल नहीं होती डॉंट टॉक शेट वर्ना तुझे भी बंडोडर के पास पहुचा दूँगा अपनी शकल देखिये तुन्हे शीशे में हाँ गेरप गेरप आओ सैभी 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 सोब सैभी यह मत समझना तुम लोगे संजीव दाखेला आए स्पिल स्जार प्रशंब स्पिल सैभी सैभी समय साभी साबी पूशी हो या घम हो यार जीए जा कुछ काटे दिये जा कुछ भूल लिये जा कुछ काटे दिये जा कुछ भूल लिये जा वो जवानी के दिल है सपनों की सारी राते मस्ती के सारे दिल है और जवानी की रंगिनिया सपनों की सारी राते मस्ती के सारे दिल है और जवानी की रंगिनिया कुछ वादे किये जा ऐ जवानी के दिन में हैं प्यार किये जा खुशी हो या गम हो यार जीए जा कुछ काटे दिये जा कुछ भूल लिये जा कुछ काटे दिये जा कुछ भूल लिये जा ओ जवानी के दिन में हैं अपनों से है दिन लगी लेरों से है दोस्ती अनोखा ये अपना जहां अपनों से है दिल लगी खेरों से है दोस्ती अनोखा ये अपना जहां ये प्यार का जहां यहां प्यार किये जा ओ जवानी के दिन है प्यार किये जा ओ जवानी के दिन है प्यार किये जा खुशी हो या घम हो यार जिये जा कुछ काटे दिये जा कुछ फूल लिये जा कुछ काटे दिये जा कुछ फूल लिये जा ओ जवानी के दिन है जवानी के दिन है जवानी के दिन है जवानी के दिन है किया संजीफ पिकनिक में मज़ाय के नहीं हाँ यार बहुत मज़ाया काल्ज में आने से पहले मैं कुछ और ही सोचता था जाने कैसे लोग मिलेंगे दोस्त बनेंगे या नहीं यार तुछ से एक बार मिलने के बाद कोई भी बार-बार मिलना चाहेगा मुझे तो ऐसा लगता ह कि जैसे कि हम जनम-जनम से जानते हैं अंगीता इसी डॉन माइन पहले मुझे घर छोड़ो फिर संजीफ को छोड़ना यह नहीं मुझे रास्ते में कहीं उतार देना अब बस में चला जाओं अब हम इतने बुरी तो नहीं क्या आपको घर तक न छोड़े बातो बातो में आ ओर राइट संगीता लवकुष को फोन कर देना कल मेरी मोरेसाइकल कॉलिज लिया है ओके संजीफ बाई ओके लगाई अब आप आग्यानी की तक्लीफ करेंगे धिशिए सब्सक्राइब कर दोड़कर केस फिनिश नहीं हुआ और बुल की तरह सिंग मारने चला उस लड़के को क्या क्या नाम है उसका संजीव कामत राइट संजीव कामत लेकिन संजीव के साथ उलजने के उसे जरूरत क्या थी हाव तु कर, जोएल संजीव कालेकर का आदमी है तो वो खुल सामने आगया है। ब्रदेर वो संजीव कालेकर का आदमी नहीं पंदोतका का आदमी है। वो पुलीस वाला जिसे सैभी ने सुला दिया था उसीने तो कॉलेज में ड्मिशन पर या येत्ट मेंस है। चॉयल उसे चेक करना बहुत जरूरी है और उस सुर साबी से कह दो अगर एक भी पुलिस के सावर बना तो मेरे लिए उसे बचाना डिफिकल्ट हो जाएगा मा सो रही है हाँ खाना खाओगी हाँ बहुत भूख लगी है अब भी लाती है चिल्पा चिल्पा मैंने मना किया था इसे खाना नहीं देना भाग भाग देखती हूं भाग के किधर जाता है तूँआ हो अब यहाने की जरूरत नहीं है तुझे अरे शिल्पी तू यह सब क्यों करती है माने अगर देख लिया तू मेरे लिए खाना और कंबल लेकर आई है वो तुझे कच्छा चबा जाएगी वह पिछले जनम में जरूर राक्षिशनी रही होगी धत कोई कि मा के लिए ऐसा कहता है कि कहता तो नहीं लेकिन कोई मा भी ऐसी नहीं होती जो अपने एक लोते बेटे को ठंडी रात में घर से भाहर निकाल दे उसने तुम्हें निकाला नहीं तुम तो खुद भाग कर आये हो घर से कि वहां रहता तो पिठता तुम्हा को बहुत सताती हो भाया कहां सताता हूं मैं आध यह कुछ समय कराने का जब तक बापु थे तब तो मा एसी नहीं थी तुम को मालूम है जब तुम नहीं होते तब मा तुमारे से दर निकालती है तोकरी दो टोकरी सपने हैं तुम्हारे बारे में मां के पास, उसे हवा देती है, धूब देती है, और सेख कर रख देती है और जैसे मैं घर आता हूँ, वो मियान से तलवार निकालती है, जैसे की मैं उसके सपने चुरा कर ले जाऊँगा नहीं भईया, अगर ऐसा होता, तो क्या मा मुझे भेजती है खाना देकर, क्या, ये खाना मा ने बेजा है, और ये कंबल भी बेजा है, धत, खाने का मजा ही खतम हो गया, मैं तो सोच रहा था, तू मा से चोरी छुपे खाना लेकर आई होगी, इसलिए खाना तीखा लग रहा अब तो खाने का मजा ही फ्रस हो गया, ओ भाया, अच्छा अच्छा जल्दी दे, फंडा हो जाएगा खाना, पकल इसे, खाएगी, ये ले, आँ, मता आ गया, संजीव ने साभी की छुटी कर दी, ओ, वरी गुद, ये तो होना ही था, बहुत मसा आया, देखो, देखो, सी, सुटा बना रहा है, सलीम, तु ये बुरी आदत नहीं छोड़ेगा, छोड़ दी यार, छोड़ दी, तू चरस और ब्राउन शुगर से अपनी जिंदगी क्यों तबाह कर रहा है, ये चीजें दीमक बनके तेरी जिंदगी को खा जाएंगी, तू अपने माबाब का इतल सलीम, तुम्हें शर्म नहीं आती, सलीम, लोग तुम्हारा मजाक उड़ाते हैं और तुम फिर भी, अगर फौजिया यहां होती, तू कितनी शर्मिंदा होती, मैं वादा करता हूं संगीता, कि फौजिया और तुम लोगों के लिए मैं आज से ये पीना छोड़ दूँगा तू कितनी शर्मिंदा होती, तू इसी खुशी में हम तुम्हें खुश करते हैं मारो सूटा, सूटा लगाओ यारो, लो एक दूजे का जूटा, जुड़ जाएगा दिल जतूटा, मारो सूटा सूटा लगाओ यारो, लो एक दूजे का जूटा, जुड़ जाएगा दिल जतूटा, मारो सूटा लाल परी से काली, गोली से नजने बिलाओ लाल परी से काली, गोली से नजरे मिलाओ सिगरट को मारो गोली, चिलमे भरके उडाओ हम तो नजने लेकिन घरवालो का भाग भूटा जुड़ जाएगा दिल जो तूटा, मारो सूटा सूटा लगाओ यारो, लो एक दूजे का जूटा पड़ जाएगा दिल जो तूटा, मारो सूटा इरा किया इरानी, करने दो उनको लडाई इरा किया इरानी, करने दो उनको लडाई धुनकी में तुम ना यारो, करना किसी से लडाई उनको क्या मतलब किसने सोने की चिडिया खो लूटा सूटे ने हाएर नूटा, मारो सूटा सूटा लगाओ यारो, लो एक दूजे का जूटा जुड़ जाएगा दिल जो तूटा, मारो सूटा संजीव प्लीज लिसन टू मी, नहीं यार, यह इलेक्शन इलेक्शन मेरे बस का काम नहीं, तू क्यों नहीं खड़ा हो जाता? तू हीरो बन गया है यार, अरे अंदर अंदर से सब लोग बहुत खुश है कि एक तू आयस साभी की बिटाई करने वाला, इसलिए तू इलेक्शन जीते ही जीते, और हम सबका भी यही ख्याल है यार, नहीं यार, तू मेरी मा को नहीं जानता, मैं जो कुछ भी करता हूं, वो मुझे डान देती है, यार, तू अगर हा कहेगा, तो मा को भी जाके मना, नहीं यार, वो पीट दालेगी हम सबको, संजीफ, तू का फादर आ पूईता, मैं मिलके आता हूं, हाँ, होकर हाँ, संजीब, मैं मिस्टर कलेकर से मिला था, कालेकर, हाँ, तुम नहीं जानते उनको, नहीं, अरे वही अपनी संगीता के डैड़ी, मिस्टर शेशांक कालेकर, मराटी सिवसंग के सेग्रेटरी है, और इस इलाके के मले भी, वो तुम से मिलना चाहते थे, मुझ से फादर, हाँ वो सब खबर रखते हैं, उन्हें पता चल गया है, तुमारे और सेवी के जगडे के बारे में, कह रहे थे कि मैं ऐसे लड़के से मिलना चाहता हूँ, और फादर, ये न्यूज ऐसे हो गई, जैसे कि मैं मून टो पांच गया हूँ, थैंक्स टु यू, अब सेवी से कोई न चाह बास पुरशत्तम, अपोजिशन लेडर्स के मिटिंग जो तुन्हे भंग कराई, मज़ा आ गया, सुना है, सब सर पे पैर रखकर भाग गये, ये सब आप का आशिरवादा दादा साहिव, अरे नाई वेड़या, ये सगलित तुझी कमाल है, दादा साहिव मुझे आप एक होडर परजेक्ट की बात की थी मैंने, उस समीन पर एक पुराना बंगला है, उसके माले की बहुत पहुच है, इसलिए खाली नहीं कर रहा है, तुझसे उची, क्या पकता है पुरशत्तम, सुन, अपने आद मिले जा, मकान को आग लगा दे, बाके आगे का सब मैं सबाल दादा साइब, अब मैं बेफिक्र हो गया, साइब, संजीव साब आए, संजीव कामत, हाँ, तुम्हे सकरो, उससे स्विमिंग पूल पर बिठाओ, मैं आया, हाई संजीव, हाई संगीता, तुम कॉलेज नहीं गई? आज नहीं गई, तुम कैसे आए? तुम्हारे डैडी ने बुलाया था, लॉकर ने कहा हूँ, मीटिंग में है, उन्हें ने कहा कि पूल सेट पर जाकर बैठ जाओ, बैठो, मैं अब भी आया, सुना है, तुमने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया है, चुनाव उनाव, मेरे बस की बात नहीं, ओ, कमान संगी, अगर सैवी जैसा गुंडा लड़ सकता है, तो तुम क्यों नहीं, मेरा मतलब है, तुम समझ गया है, उसकी बात अलग है, चुनाव में भाशन देने वही क्या बुर्रे चल रहे है हमारी, कुछ नहीं, डाड़ी यह है संजीव कामर, संजीव यह मुरे डाड़ी, बेड़े, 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 अच्छा मैं चेंज करके आती हूँ, और संजीव तुम जाना नहीं, अगर संगीदा, अगर चाह पाठो, तुझा संजीव सा तुम्हारी, सैभी को जो तुमने सबक सिखाया, सर वो तो यूही उलज पड़ा था, बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा किया तुमने, बहुत गुंडा गर्दी पर उतर आया था, सुना है, तुमने इलेक्शन में हिस्सा लेने से इनकार कर दिया, आपको कैसे मालूम संजो, तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया, सर मुझे राजनीती से कोई लगाद नहीं, और ना लीडर बनने की कोई इच्छा है, कभी कभी दूसरों की भलाई के लिए अपनी इच्छा है बदलनी पड़ती, तो मैं महरूम नहीं, तुम कॉलेज में कितने पॉपिलर हाँ संजीव, कॉलेज में हरे की जबान पर तुम्हारा ही नाम है, सब कहते हैं कि साभी के खिलाफ कोई खड़ा हो सकता है, तो वो तुम हो, तुम मेरी बेटी हो, तुम्हें फोर्स करना भी नहीं आता, अर भई जरा अच्छी तरह, जरा प्यार से कहो, हाँ, ओके डादी, संजीव, खामत जी, मैं आपसे हाथ जोड़ कर विंती करती हूँ, क्या आप एलेक्शन में खड़े होकर साभी जिसे गुंडे से हमारे कॉलेज को बचा ले, प्लीज, हे, किदर जाता है, हाथ रूप, कालेज के पीछे खुला मैदान है, वहाँ जाओ, क्यों, चल जाना, पास्टर्ड, चल बच, जाना, फास जाना, जाना, पैस जाना, फिर अचाना, बेदान, परिफर आ मेक अ मैसफ़, रहाँ, वेगिन कर रहे, शेबी बहते जल्दी करो, यह, शेबी बहते जल्दी करो, यह, खरे न यारा बी तू, जलता तो अच्छा है यार तुम्हारा माल कम जलाने का ज़ादा जला यार तोड़ा जला पस ले ले यार इसी बात पे एक पफ और ले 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 तु कहता है तुम्हें ले लूँगा लेकन अब इसके बात तुम्हे फोर्स नहीं करना है फिले ले ले यार थाई आए तुम्हारे दोस्त तुम्हारे दोस्त टोड़ों थेर। मुझे इनके identity cards लेकने फादर, यह मेरे साथ हैं, मुझे मिलने आया तुम्हे मिलने आया जी college की वक्त उम्हे यहां मिलने आया हिनसे कहो तुम्हें बाहर जा के मिले वट फादर, I have मैं लिए कुछ नियूदना चाहता हूं यू आउट चल रहे आउट बट फादर आउट आउट इसेड चल रहे है आउट अग्योग वट अग्योग विद्ध गास्टू गुट मॉर्णिंग फादर शली शलीम कौन थी यह लोग और तुम करके रहे हैं पर कुछ नहीं हम लोग तो सिरफ इदर शिगरेट पी रहे था फादर चुपके दे क्यों तुम अपनी लाइफ इस नशे में बरबाद कर रहे हो आउट आगे से नहीं करूंगा आउट रियली सॉरी तुम अभी से लड़ कराने लगे आगे जाके पता नहीं तुम्हारा क्या हलोगा आउट चला क्या प्रूजिया मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूं मैंने कई बार तुमे कहने की कोशश भी की लेकिन अपने से बना ही नहीं यह तुम्हारे सामने तो मैं बोली नहीं पाता हूं अगा पता नहीं तुम समझोगी कभी और नहीं टैट लव यू वेरी मच फाजिया अगा लव यू बैरी मुच किसने आके मेरे सपनों को बिखरा दिया कौन है यार तेरा बाप अरे मार्कोस तुम है यह ले यार तू भी एक कश मानने यार चौल हट मैं कश लेने नहीं तुछ से यह पूछने आया हूं कि फादर मार्यों को अपन लोगों के बारे में क्या क्या बताया बढ़ू आप वालतर मार्यों आप वह समझता है कि नशा बहुत पूरी छीज है मगर उसे क्या पथा कि मैं नशा के बाद फाउज्या के कितन करीब आ जाता हूं आप तुझे उससे किता तूर करतेते तो को बोल सलें руж永 कि वादर मार्यो का तो आप उन लोगों के बारे में किया क्या पता है चुआर बोल, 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 बो अगर तुने किसी को बताया कि ट्रक्स के सप्लाई हम करते हैं याद रख शर्षी याद रख तेरी फौजिया तुझे कभी नहीं मिलेगी कोई आ रहा है चलो सलीम! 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 इक ओन्लुकते? सलीम! तुछ निब बदाऊंगा बाए, कुछ निब बदाऊंगा, राष्ट थीक, चल पर तुछ तुछ निब गड़ाहा प्ड़ेगा, डाधी तुछ निब दोगा पर दोगाई आधी, प्रॉच शैटी वाया है नमस्ते सर आओ, संजू जो बैठो थेंक्यू, हाई हाई सर मैं सलीम के बारे में यह बड़ी गंबिर बात है संजू मैं जानता हूँ यह किस ग्रूप का काम है कॉलेज में ड्रक्स के धंदे कौन चला रहा है सर अगर आप जानते हैं तो ने पकड़ाते क्यों नहीं आम सॉरी मैं बॉय यह एक मजबूरी है यह जो ड्रक्स का रै इसलिए गॉर्णमेंट इस समय इस पोजिशन में नहीं है कि उससे छेड़े दिस इस ट्रैजिडी आप डिमाकरसी मैं बॉय यह कैसी डिमाकरसी है यह कैसी सरकार है सिर्फ इसलिए कि कोई स्मगलर या कोई ड्रक्ट्राफिकर किसी एक लाबी का नेता है उसे छूट दी जा है वो भी करनी पाएंगे बगैर सत्ता के कुछ भी करना ना मुम्कीन है इस संगर्ष में हम सब को शामिल होना पड़ेगा लेकिन दुर्भाग की बात तो यह है कि आज की युवा पिड़ी इससे कत्रा रही है आज देश की राजनीति के लिए कॉलेज इलेक्शन्स भी उतने महत्व पूर्ण है कि डैडी कॉलेज इलेक्शन का राजनीति से क्या लेना देना यही तो बात को समझना है वेटी आज आजकल देश भर में इतने यह युवा दल हुए है वह इसलिए आजकल कॉलेज में घुंडागर्दी करके अलग अलग राजनीतिक डल अपने अपने लोगों कुछ चुन कर ला रहे है कि सैभी जैसे गुंडे विद्यार्थियों के नेता बने फिरते रहे और संजीव जैस योक दिन में इन गुंडों से टकरानी की ताकत है जिन में पचाडनी की ताकत है वह इलक्षन से कत्रा रहे हैUU मैं सर मैं कत्रा ने रहा हूँ एलेक्षन से ज्यादा मैं गुंडों और ड्रक डीलर्ष सेस्नेपटना जरूरी समझताओं इसलिए तो तुम्हारा कॉलेज मैं ठीक है सर मैं अपना फैसला बदलता हूं माइलेक्शन लड़ूँगा कॉलिज से गंदगी हटाने के लिए माइलेक्शन लड़ूँगा सैभी से कॉलिज स्टूडन्स कब तक डरेंगे उन लोग को तो संजीफ कामच का पूरा सपोर्ट मिला है कि कॉलिज मेरा है अब उनका ही जोर चलेगा और अगर किसी ने गड़बट की कुछ लोगों ने सलीम को पीट दिया और हम कुछ न करें क्या करें सलीम ने कुछ बता है हमें वो तो खुछ चुबा रहा और हम लोगों से पूछते भिरे किस ने मारा यूमींट से इलेक्शन को के बदले का भूद सवार है सलीम की बिताये करने ग्रतिक बालों की तलाश है से इलेक्शन की दो फिकर ही नियो यह से संचीव चैड़ा है हमें मालूम तो करना चाहिए रही येक्शन की बात वो तो हम जीदी रहे है और काम भी चली रहे है न.. हवा मैं बात मत करो, Sangeetha. सभी से जीते के लिए हमें कड़ी महनत करनी होगी. और हो सकता है, साभी की शरारत होगी है. हमें डराने के लिए? Sangeetha के डैडी ने मुझे बताया, कि जोल फनारेंडिस सभी के जरी है. फिर आईए, लड़कर फैसला कीजिए, वह जो मारधार करता है न आप भी वही जाकर कीजिए मुझे इलेक्षिन से कोई मतलब नहीं है अरे जाने दो मैं तो पहले इलेक्षिन लड़ने के लिए तयार नहीं था मैं भी इलेक्षिन से विड्रा कर सकता हूँ नहीं संजीव इस समय से करना ठीक नहीं मज़ा आगया पीटर और संजीव का लड़ाए यानि के हिंदू और क्रिष्टियन के बीच में एक दिवाल ख़रा हो गया लेकिन इन लोग लड़े क्यों याद है उस दिन मार्कोस ने मेरे चोकरों के साथ सलीम की ठुकाई की थी जिसे तुम मिस्तेक बोला था उसका अब फायदा हुआ संजीव बोलता है आप उनसे लड़ो सलीम के वास्ते और पीटर बोलता है पहले इलेक्शन लड़ो बस इसी प करेंगे संजीव आजकल कालेकर का घर बहुत जाता है कहीं उसका चकर उसकी छोकरी के साथ तो नहीं नॉट टॉल संगीता का चकर तो पीटर के साथ चल रहा है एक क्रिश्चियन छोकरा और हिंदू छोकरी अब हम पीटर को अपनी तरफ खीचने का कोशिश करेंगा इतना नाराज होने की क्या बात मान जाओ अब मान भी जाओ यार तेखो मैं हिंदी फिल्म हेरोईन की तरह तुम्हारे पीचे-पीचे गाना गाते नहीं होंगी किस इशार में खूब कहा है क्या मज़ा बार-बार मिलता है तुम्हें हमसे रूट जाने में रूटने में लगती हैं दो घडियां रूटने में लगती हैं दो घडियां उम्र कर जाएगी मनाने में वावावावावावावावावावावावावावावावावावावावाव आद वर्जन पीटर जब से तुमारी संजीव से बहस हुई है तुमने तुम दो मुसकुराना पूनी छोड़िया है वरना वो सैभी सर पर सवार हो जाएगा वो अपनी जगे सही है तुम अपनी जगे सही मिल बैटकर हल निकाला जा सकता है लट जगड के थोड़ी न और फिर सुचो इस बात का इलेक्शन पर भी असर पर सकता है जिस तरह अभी समझा रही हो वहाँ नहीं समझा सकती थी वहाँ तो तुम संजीव की तरफदारी करी थी मेरी नहीं अच्छा जी अब बात समझ में आई संजीव का साथ देने से तुम्हें जलन हो रही थी इसका मतलब तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो और हर आशिक की तरह यही चाहते हो के तुम्हारी में बुबा सिर्फ तुम्हारी तुर्फदारी करे चाहे बात सही हो या गलत नहीं है बात नहीं है मैं संजीव की वज़े से बहुत अपसेट हूँ मैं तुम्हारी हर नजर को पहचानती हूँ और तुम्हारी आंकों से साफ पता चलता है कि तुम मुझ से नाराज हो मैं तुम्हें बता दूं पीटर कि मैंने अगर किसी से भी प्यार किया है तो सिर्फ तुमसे तुम्हारे चेहरे की मुस्कराहट ही मेरी संदगी है अरे तुम तो एमोशनल हो गयो मैं मांता हूं कि संजीफ की तरफ बोलते वे मुझे बुरा जरूर लगा लेकिन तुम्हारे प्यार पर शक्त ना कभी किया है ना करूंगा I love you अब तर नाराज की हम देशां के देखा तुम्हार और संजीफ से अब इसके बारे में बात ना करूंगा सोचने का मुका तो सोचो बात सोचो लेकिन सोचने मेरा बत्रे नहीं भूजाना संगीता मैं अपनी हर चीज भू सकता हूं लेकिन तुम्हारे जिंदगी से जूडी कोई चीज कभी नहीं बूसकता कल मिलेंगे और बाइग पीटर सेम्योर जोल फर्नैंडस नाइस मिलिंग यह लेकिन इस तरह गाड़ी रोकने का क्या मतलब हुआ हां तुम मेरा क्रिश्टियन ब्रदर है तुमको कुछ समझाने का है क्या तुम काले करका लड़की से लव करता है गुड उसको क्रिश्टियन रिलिजिन में लाएगा बेरी गुड यह मेरा पर्सनल मामला है और मैं इसमें किसी को इंटरफियर करने का राइट नहीं देता हुड चलो पर्सनल लाइफ में कुछ नहीं बोलता लेकिन कॉलिज लाइफ में बोल सकता है तुम संजीव से मतलब समझा तो मतलब भी समझ गया और तुम लोगों को भी हम स्टूडेंस को बाहर की पॉलिटिक से कोई मतलब नहीं एन नमबर टू हम ना हिंदू है ना मुसलमान ना क्रिश्टिन हैं हम दोस्त हैं समझे अधरम मजहब और रिलीजिन की नाम पर हम स्टूडेंस को लोगों पर असर डाल सकते हो लेकिन वो भी अब थोड़ा बहुत समझने लगे हैं वा वा तुम कालेकर का सन इनलाओ बनके बड़ा लीडर बनेगा लेकिन संजीव तुमको नहीं बनने देगा तब तुम मेरा याद करोगे लिटल ब्रदर तुम याद करोगे तुम्हारे स इलेक्शन की तैयारियां हो गई हाँ फादर कलगोटी है संजीव मैंने सुना है तुम्हारा कुछ पीटर के साथ में जगडा हुआ है देखो सं यह अच्छा नहीं है ना तुमारे लिए ना इस ग्रूप के लिए फादर खास कोई बात निबस एक छोटी सी वाज है लेकिन ये लोग मानते ही नहीं मानते है तुम्हा आं पीटर को समझाते हूं कлан ए पीटर वो तो आ जाया नहीं और संगीता नहीं हम सब रहें कि अमसम नहीं जा रहे हैं Clay आप पीजा आएगा अ luego Mriam Kwan P आप मैडम एक गुरु ने कहा है कि पार्टी में लेट आने से इंपोर्टन्स ज्यादा विलती है आज आप तो कुछ प्रामिस किया था अच्छा जैसे कुछ याद ही नहीं है ज़र आप पिला के पास आए आपके रोजी लेक्स को तो मैं मानती हूं मैंने प्रामिस किया था लेकिन यहां क्यों और यह लो यह दो ना आगए ओ नौ नौ अब तुम्हें मुबारक बात देंगे किस बात कि अरे इलेक्शन जीतने की तुम्हें पुरा परोसा है हां और मेरा यकीन कभी नहीं तूटता आई ह संञीव तुम ने उम को ने पुलाया था लेकर न हम आगे फिरिफ्यट तकी कड़्ेश वाहां और यह आई अच्छेकर अभर का रोगा हुई हुआ हाई दो का दूनी निकाई देना प्राइची अजुद को एक प्राइचा एक प्राइचा अड़ अच्छी नच्छी मैं प्रॉटा का हम लिए गारन क्या देखा है सिर्च अड़कर के देखा अध्यू धरू भलगू । यहा है पादा इस पार्टी में कमी है उन दोनों को देखे न कैसे अलग अलग खड़े हैं जैसे एक दूसरे को जानते ही नहीं तुम भी वही सोच रही है जो मैं सोच रहा हूं पार्टी में लुठा मातु संजीव को समझाओं कर गो मत्ывает। तुम आइ पार्टी में मजा हूं कि इस आज़। तुम संजीव को समझाओ मैं पीटर को समझाओंगा। आपके पीटर येस फादर येस फादर गुड़ पाड़ी हाँ तुम्हारी एलेक्शन के बारे में क्या रहा है आई रोन लो फादर क्यों तुम्ही ने तो संजीव को जेनरल सेकरेटरी के पोस्त के लिए ख़डा किया पीटर का दिल बहुत नर्म है तुम एक बार हलो कहोगे वो तुम्हें गले लगा लेगा क्या आज इस खुशी के मौके पर तुम उससे दोस्ती नहीं करोगे मेरा इस पार्टी में आने का मकसद एक इता पीटर के मैं तुम्हे और संजीव को मिला सकूँ अब तुम्हारे मिल जाने की खबर देखना कल सेवी के लिए कॉलेज में धमागा होने वाला है अब आजाओ अरे बोईस क्या एक दूसरे की शकल ही देखते रहोगे कद सुबह देख लेना अपने दिलों को मिलाओ या फिर से इंट्रिडूस कर रहा हूँ एक मिन एक मिन प्लीज इस काम की इजाजद आप बंदे सलीम को लिए सन थाँ थाँ पीटर समयल नशनल कोलेज के सब से ब्रिल्यां तुदेट इंट्ट थाँट्ट संजीव कामत हमारे होने वाले जनल सेटरी अप्रसें थाँप पीटर समयल संजीव कामत को अब कर दो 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 कि आप नेक्स आप नेक्स नेक्स तुम आभी वोट डाल कि गया नहीं मैं तो सही कि छीटिंग ने चानेगा यहां पर कॉलिज का इलेक्षिन नहीं है को इससे इलेक्षिन नहीं लेकिन चीटिंग करने वालों को रोकने का ड्यूटी जो है न वह हमारा और यह यह अभी-अभी वोट डल की गया है और अगर तुम्हें लिस्ट देखने का है न ऐस वास्ते से नहीं आया हूँ स्टूडेंस को जो लेक्षिर आप सुना रहे थे वो मैंने सुन लिया है अब प्रिंसिपल से मैं आपका कम्प्लेंड करूँगा यू केंग और दो वट यू लाइक ओके चल ले जो दो अब यह जीत ना संजीव कामत की है और नहीं हमारे ग्रूब की यह जीत आप सब की है इस कॉलिज की है ये यूनियन एक साल तक आपके हाथ में आई है और आप सब हमारे साथ मिलकर इस कॉलिज का नाम रोशन करेंगे ये फ्रेंड्स मैं तो इस काबल नहीं था लेकिन आप सबने मुझे जो पोस्ट दी जो इजजट दी वहबबत दी उसके लिए थैंक्स कहने के लिए मेरे पास कोई वोट्स नहीं है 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 फ्रेंड्स दो दिन के बाद ब्रेकदांस कंपटिशन फाइनल्स हैं जैसा कि आप जानते हैं हमारे कॉलिज से लवकुष भाग लेंगे मेरी आप सब से रिक्वेस्ट है कि आप सब वहां पहुंचे और हमारी कॉलिज टीम को च्यार करें तुका होड़ी मिजा अधा साले कि तूस जीक तलो मुझ अफॉल्स प्राइड हुआ है यू अध्यू आर गॉंग तो वें लेकिन क्या हुआ संजीव ने सारा यूनियन कैप्चुर कर लिया और तुम देखते रहे अगर इसी कॉलिज से कॉलिज हमारे हाथ से निकलते रहना तो हमारा बिजनेस डेड हो जाएगा डेड अरे किस चीज की किस चीज की कमी है तुम लोगों को ब्रॉदर हम बोलता है संजीव कोई हटा द मिस्टेक जोल अभी वो टाइम नहीं आया है पात्राओं वो फादर मारियो ने सारी गडबड कर दी कॉलेज के अंदर संजीव को फादर मारियो सपोर्ट करता है और कोलेज के बाहर चशांग काले कर हम खेल पहले अंदर से शुरू करेंगे मतलग फादर मारियो देंका का कारकोर कि फेनिश इम आफ ये काम इलेक्शन से पहले होता तो मैं हारता ने तुम्हें सिर्फ कॉलेज की पड़ी है मुझे सारे स्टेट की पड़ी है क्योंकि मैं अपना बिजनेस और लीडर्शिप ओल्ड कर सको और इसलिए फादर मारियो को फिनिश करना बहुत जरूरी लोगों ने अपना मतलब निकालने के लिए जीजस क्राइस्ट को भी सूली पे चड़ा दिया और ये अज़िए कि पहला है कि मार्कोस करते लो कि इसके भी दो रिजन है पहला सैब्डि का कॉलिश फंक्शन में होना बहुत इंपॉर्टन्ट है कि दूसरा कि फादर मारियो मार्कोस से टॉलेट में मिल चुका है मार्कोस फादर के पास कनफेशन के लिए जाएगा फादर ना नहीं बोल सकेगा और कनफेशन बॉक्स से फादर मारियो सीधा हेवन चला जाए दूसरा लोग सोचेगा ये काम हिंदू का है क्योंकि क्रिश्चन अपने फादर को कभी मार नहीं सकता करें बॉद्ध दिल में गुटन सी पैदा कर रही है और मैं उसी के बार में कंफेशन करना चाहता हूँ फादर लेकिन मैं तो अपने स्टुन्स क्रोमिस किया है कि मैं उनके दांस कॉंपेशियों में तुम्हें काम करो कट सुभी आज प्लीज फादर इस वरी इंपॉर्टन लेड़ीज और जेनलमन प्रशंटिंग और कॉंपर दिस ईवन नपॉलियन बनपार्टे गंजालवेश आज अध्यू किया है जए प्रशंट्स कियान अप्राइब उट जेंपॉर्ण बडाटे इन आजए मुन्वेश वराइब अधर विर्भाइब व्रवादन हैज्वर्ण से उट्ड़िस इंपूर्ण प्रविस, प्रवेश्यूस पॉर्ण प्रव्य चॉर्वम्स झाल हम झाल हुआ है कि अच्छ। अच्छ। नच्छ। नच्छ। कि अच्छ। नच्छ। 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 अच्छ। नच्छ। अच्छ। ऐघी दिते हैं औरraft। यह ख Farm वेल्ज Но It's time to present to you the last contestant of this evening, the one and only Synchronous Twins, the Twins who are a poetry in motion. They are a poetry in synchrony. I present to you the one and only Love and Kush. कर दोड़ने कर दो दो कर दो दो दोचाई एलाप है झाल झाल ये चुक चाप बरदाष्ट करना है चुरू खुद अपनी नदर से उतरना है चुरू अहो ये की दुश्मन से ढरना है चुरू बिना कुछ कहे खुट के मरना है चुरू मरना भी जीने का अंदाज है मरना भी जीने का अंदाज है भूजे वही दिल की आवाज है तो बूजे मेरे दिल की आवाज तू अरमेश्वर, मुर्टात में जात में आस शान्ति दिया संजू, चलो बेटे, चलो संजू, बेटे हर अच्छे आदमी को फादर मारियो के मर्डर की केस में बहुत अपसूस है और तुम तो ज्यादा करीब थे उनके, तुम्हारे दिल के हलत में समझ सकता हूं लेकिन बेटे, ये सारे पॉलिटिक्स के खेले, लेकिन फादर मारियो को पॉलिटिक्स से कुछ लेना देना नहीं था हाँ, हर अच्छा आदमी, हर नेक आदमी, जब बुराई के अंधरे को मिटाने के लिए बाहर निकलता है, तो बुराई के काले नाख सामने आके खड़े हो जाते हैं, कि कभी ने कभी तो हमारे रास्ते से निकलेगा, और यही फादर मारियो के साथ हुआ है, लेकिन फादर मारियो ने ड्रक्स के खिलाब पहले आवाज उठाई, सलीम को पीटने से उन्होंने ही बचाया, इतना ही नहीं संज्यू, तुम्हारी यह पीटर की दूस्ती में बुनी का हाथ था, लेकिन यह उन लोगों को पसंद नहीं आए, फादर मारियो उनके धंदे में दिवार हो रहे थे, बस उन्हें मौका मिला, उन्होंने अपने रास्ते के दिवार हटा दी, मैं समझ गया, यह सब डेनिस परेरा का काम है, मैं उन हध्यारों को सजा दिलबा करी रहूंगा, नहीं नहीं संज्यू, यह जंग होश में रहकर जीती जा सकती है, जोश में नहीं, तुमने खबरे तो पड़ी होगी, सब एक दूसरे के उपर इल्जाम लगा रहे, लेकिन इस समय डेनिस परेरा के खिलाब कुछ करना, इसका मतलब शेहर में और हिंसा बढ़ाना होगा, मैंने कुछ और प्रोग्राम बना है, उन सब से निपढ़ने के लिए, संजू, उसमें मुझे तुम्हारा साथ चाहिए, वो कैसे सर, स्टूर्ण्स यूनिटी तुम्हारे हाथ में है, तुम यूनियन के लिडर हो, फादर मारियो के खून के सिलसिले में तुमने जो स्टेटमेंट दिये, वो सब मैंने पड़े, तब से बेटे तुम्हारे में लोगों को एक नया लीडर नजर आने लगा है, और मैं कहता हूँ, क्यों ने इसका फाइदा उठाय जाए, एक हमेले के गुजरने के बाद बाई इलेक्शन होने के बहुत चांसे से, मैं मेरी पार्टी के लोगों से बोलकर, तुम्हें तिकिट दिलाओंगा, हाँ, यस इतुर से, मेरा भी तो कुई बेटा नहीं, मैं तुम्हें अपना बेटा बनाना चाहता हूँ, संगिता का हाथ तुम्हारे हाथ में दे कर हाँ, अच्छाए रहा है बेटा अच्छा सर हाई माम किसके साथ आये तुसंजो वो संगीता के डैडी है यहां के मले अच्छा और वो तुझे छोड़ने आये हाँ माम क्या बात है आज बड़ा खुश है तू बस यूही माम यूही हुआ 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 है हुआ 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 अच्छा सर भी कर दो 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 कि मेरी बुद्धी को हो क्या गया है इतने बड़े बड़े फैसले मिंटों में करने वाला मैं एक छोटा सा फैसला करनी पाता क्या बड़ी कमीर समस्या दा साहिब इतनी गंबिर समस्या है पुरशत्तम जिसका अंत जल्द से जल्द होना चाहिए अपन हुकम करा पुरशत्तम संगिता की मा के गुजर जाने के बाद मैंने उसे बहुत प्यार से पाला उसके हर खुशी मैंने पुरी की राजनीती में होते हुए भी कभी उसका मैंने ख्याल नहीं छोड़ा लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं होता कि मेरी ही बेटी मेरी इच्छाओं की चीता बनाए है और पीटर उसमें आग लगा है कौन पीटर संगिता का बॉइफ्रेंड मेरा दामाद बनने के सपने देख रहा है संगिता उसे के साथ बाहर गई है क्या संगिता भी उससे प्यार अरे वहीं तो मुश्किल है दोनों बहुत करीवार है और ये मुझे बिलकुल पसंद नहीं दोनों के विवाह का बंधन मेरी सीएम की कुरसी तक पहुँचने के पहले कहीं मेरे कले का फंदा न बन जा है कादा साइब मैं समझा नहीं अरे मराठी हिंदु भी मेरी तरफ है वो सब नाराज हो जाएंगे कल कहेंगे शेशांकालेकर की बेटी दूसरे धरम में उसने दे दी पुर्शो तम हम नेता लोग नैशनल इंटेग्रेशन की बाते हम जरूर करते हैं इंट्रकास मैरेश की भी बाते हम जरूर करते हैं देश की हालत को देखते हुए अरे पन आतू नामाल आस थुड़ा स्वाटत जब सब एक हो जाएगी तो हमारा क्या होगा इसलिए पुर्शो तम जनता को अपने हाथ का खिलवना बनाय रखना जरूरी है ताकि सत्ता हमारे हाथ में रहे इससे एक फाइदा होगा क्रिश्चन्स आपके फेवर में आ जाएंगे पुर्शो तम तु राजनीती नहीं जानता सव क्रिश्चनों को अपनी तरफ करके हाजार हिंदूों को अपने से दूर करना ये तो पागलपद होगा या जन्मा तरी सियम होने ची आश्या बाडगायला नकू पुर्शो तम पीटर रुकावट है मेरे लिए रुकावट को मैं रुकूंगा कैसे आपने हुकम करा तो उसे हमेशा के लिए सुला दूगा सामा ये सुहाना हो समा ये सुहाना अकिली तुम हो अकिली हम है कोई किसी का दिवाना हो कोई किसी का दिवाना दिवाने तुम हो दिवाने हम है समा ये सुहाना अकिले तुम हो अकिली हम है तुम हो दिवाने कीली तहस्तुम दिवाने महकता महकता ये मस्टी का आलम बहकता बहकता ये चाहत का मौसम महकता महकता ये मस्टी का आलम बहकता बहकता आसमा ये सुहाला अकेले तुम हो, अकेले हम है कोई उसी का दिवाना, दिवानी तुम हो, दिवानी हम है सजाई है हमने, फाबों की महत, हमें मिल गई है सजाई है हमने, फाबों की महत, हमें मिल गई है मुहबत की मनजिल है समा ये सुहाना, हो समा ये सुहाना अकेले तुम हो, अकेले हम है कोई किसी का दिवाना, हो हो कोई किसी का दिवाना दिवाने तुम हो, दिवाने हम है समा ये सुहाना, हो समा ये सुहाना अकेले तुम हो, अकेले हम है समा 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 कर दो कर दो कर दो कर दो ए, दिले के इडिए! जाओब जाओब दूखब ए, इया है! शजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजज बिलाँ! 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 स... स... बिलाँ! बिलाँ! तो... तुम सच नहीं बोलोगे? मैने सो कुच भी कहा... सच हाओ! मैने पीटर का खुणनेहीं किया! मेरा दोस्त था! तुम ज्यूट बोल रहे हो! मैं तुम्हारे मूसे निकलवा कर ही रहूं का कि पीटर का मुर्डgoing तूनेही किया! मैंने पीटर का खून नहीं किया मैंने तही किया पीटर का खून साइब तो कब बात रहो आपके तर बस गुद्मानिक साइब गुद्मानिक डेविड संज्यू कुछ बोला वो कुछ नहीं बोला सर वो बार बार एक ही बात बोल रहा है कि पीटर की आवाज सुनकर वो बीच की तरफ भागा था वो सच बोलता है बट हूँ वांस देट डेविड यही तो अपना चांस है कालेकर को और उसके पारटी को लोगों के सामने नीचा दिखाने का पुट फिंगर इन इस थ्रोट और उससे उगलवाओ के कालेकर ने उससे पीटर को मारने के लिए भीजा था क्योंकि कालेकर के बेटी से पीटर का वास्ता था पट्रिशर ओने उसके मां का उसके मडर और सिस्टर का प्रिशर डालो उसके मैंड के आउपर वो बोलेगा जरूर बोलेगा क्योंकि वहादी का लड़का है क्योंकि यस सिर व वस पीटर सेम्यल कांव् advis siguette संजीव कामत बेकसूर है संजीव कामत बेकसूर से छोग को पीटर सैम्यल कातिर चाहिए इस तरह तुम सब लोग कानूनी कारिवाही में अर्चन पैदा कर रहे हो नहीं चाहिए आपका यह अंधा कानून जो एक दोस को दोस के कतल में फास दे मैं कहता हूं संजीव कामत अगर बेगुना है तो उसे छोड़ दिया जाएगा कब छोड़ दिया जाएगा हम सब जानते हैं उसके अंदर के तोचर किया जा रहा है हम लोग भूख हरताल करेंगे जी हाँ सर हम सब स्टूडंस ने अपने देश के नेताओं से यही सीखा है कि जब अपनी बात मनवानी हो तो हरताल करो भूख हरताल करो धरना धरो चाहे इसे देश का नुक्सान ही क्यो नहों तो धरना आज से और आबी से हम लोग करने जा रहे हैं धरना शुरू क्या हो है संगीता टादी ने संजीव की जमानत दे दी है संगीता अंदर चले जमानत की कारवाई करनी है हाँ जाओ संगीता हम सब संजीव को जल्दी देखने चाहते संजीव कैसी हो तुम मैं ठीक हूँ डादी ने तुम्हारी जमानत करा लिया मैं तुम्हारे डादी और तुम्हारा हैसान नंद हूँ मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि एक ही रात में क्या क्या हो जाएगा पीरर सिर्फ तुम्हारा दोस्त था लेकिन मेरे लिए मैं उसके जितना करीब थी और अब अब वो संगीता मैं तुम से कुछ कंफेस करना चाहता हूँ शायद जिन्दकी फिर मौका दे न दे किनी कमजोर लमों में मैंने तुम्हारे सपने दे के थे तुम्हें पानी की ती आज जब पीटर नहीं रहा ये पाप मेरे हिर्दे को चलनी की दे रहा है तुम्हारा और पीटर करिष्टा जानते हुए भी मैंने तुमसे प्यार करने का पाप किया है नहीं संजीव प्यार कभी पाप नहीं होता प्यार हमेशा बवित्र होता है जहां मैं पीटर को दिल और जान से प्यार करती थी वहीं तुम्हारे लिए मेरे दिल में प्यार बरी इज़त थी और वो इज़त इस इजार से और बढ़ गई है संगीता मेरे दिल से बोच हट गया मैं तुम्हें यकीन दे राता हूं आजाद होते ही मैं पीटर के कातिल को हजारों में ढून निकालूंगा उसके कातिल का चहरा आज भी मेरी आँखों के सामने घूम रहा है अब वो ज्यादा दिन जिन्दा नहीं रहेगा नहीं संजीव जजबातों को विवेक पर हावी मत होने दो हमें कॉलेज को उन दरिंदों से आजाद कराना है जो पीटर के कातिल है पीटर का फ्यूनरल कब है कल मैं पीटर के फ्यूनरल में जाना चाहता हूं जरूर संजीव नमस्कर दादा साहिब अरे आओ पुरसुत्तम आओ आओ बेटो क्या समाचाल लाए हो पीटर की मौत ने आग पर तेल छिड़का और आपकी जमानत ने उसे हवा देदी लेकिन लेकिन क्या इससे डैनिस प्रेयर के कैम्प को बहुत फायदा होगा दादा साहिब फायदे कि वो सोचते पुरसुतम जिने नुक्सान का डर होता है यह राजनीती है तुम देखना हम ऐसी चाल चलेंगे कि डैनिस परेयरा को चक कर आ जाएगा कैसी चलता था साहिब मैं तुझे समझाता हूँ कल पीटर का फिर नरण है संजीव वहां जाने वाला है तुम अपने आदमियों से संजीव पर पत्थरों की बारिश करवा दो लेकिन संजीव को तो आप अपना दमात बनाना चाहती थे कभी किसी नेता ने मतलब निकल जाने के बाद अपने यह भी एक चाल है लोग समझेंगे कि डेनिस परेरा ने ही संजीव पर पत्थर फिकवाए तेंशन और बढ़ जाएगा मान गए दादा साइब आप बहुत दूर की सोचते हैं यह तो कोई बेवकुब भी सोच सकता है कि दूर की बाद तो यह पुर्शत्तम कि सीम को वार्निंग मिल चुकी है कि कुछी दिनों में अगर हमारा प्रदेश शांद नहीं हुआ तो दूसरा सीम लाया जाएगा और वो दूसरा सीम मैं मैं कि इसलिए पुर्शतम जितने दंगे फसाद बढ़ेंगे उतनी सीम की कुरसी मेरे पास आएगी तो फिर देखिए दादा साहिब कि फिनरल में क्या होता है कि इसलिए ए страх दल्र हमारा देखिए अट करते हमारा पास में कोमारा आएगा में कोशा समय के दितने दंगे का मार्वा to झाल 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 झाल